कर दोस्तों एक बार फिर से आपका आज की इंग्लिस सेसं में मेरे यूट्यूब चैनल पर ही स्वागत है जैसा कि दोस्तों अपने इंग्लिस सेसं में पैसी वोईस चल रहा था उसके दो भाग मैंने पहले अप्लोड कर रहा दिये उसके अंतिम करम में आज जो टाइप सेस है रिमेंस रह गई है उसको भी बता कि फिर पैसी वोईस का सेसं जो है वह आज कंप्लेट करेंगी तो चली दोस्तों बीना वक्त को अगे शुरू करते हैं कि अब तक अपन ने क्या पड़ा तो अब तक स्वार अपन ने पैसी वोईस प्रॉम एक्टिव वोईस तो सबसे पहले अपन दोस्तों देखा इंद में अंतर देखा सर अंतर देखने के बाद अपन ने इसफ़श्ट किया सब्जेक्ट की अब्जेक्टिव फॉम बनाना सिका और उनको बाय लगा के पीछे कैसे लगाते हैं तो सब्जेक्ट की अब्जेक्टिव फॉम से किसार। ठीक है सर। उसके बाद हार्ट टेंस वा मॉडल्स वा गोइंग टू पुल मिला के दस परकार के एक्टिव होई से उनसे अपन पैसिव होई सके सारे पार्मूलेज देखें। उसके बाद इनको बदलना से का अपने के एस प्लस वी प्लस ओस और किस तरह ओ प्लस वी प्लस एस कड़ना है यह पार्म। पैसे क mistख हो हे से कि उसके बाद मैं आपन ने देखा किसर अंड इंपोर्टेंट सब् आपणडार में दोस्तों देका एक वस्तों से समदीत एक वस्तोन से मुल्टार सो ता है तो आपका इसला कें बना दो ढोल दोन्य आपके उत्तर साह ही रहेंगे और बसको से लिक कर वring वह क्छेर भट हममने अचिसले हरा फेर फ्म की प्रटीव रहेगा इन्टो अग्णेंव गाइन के इंटो जीआ रहेगा इन्टोगेटीव और इम्परेटीव ला शेक्शन, ये रहेगा अग्ण्या , आज बांच्वी बाग्स LOVE उसके बाद में प्रैक्ट्रिस करना आपको सारी उत्तर इंदी में से आपको मिल जाएंगे तो चलिए दोस्तों आज का सथे शरू करते हम हम इंटरोगतिव सेंटेंस अब आपको आपको मैं बता दी आपको दो परकार से इन्हां सीं प्रणकी करते हैं हूं दोनों से प्रश्ण सुरू होता है तो यहसें हो दूसरा स्New नहीं और जदा इंपोर्टेंट भी नहीं है लेकिन डुबली एस वाला थोड़ा आप ध्यान देंगे तो डुबली एस का तो फारमुला आपको एक बार रियात दिला दिला दिए कि डुबली एस वर्ड जो भी होता है उसके तुन्त बाद है उसके बाद सब्जक्ट आता है फिर मेंवरब आती है और फिर दोस्तों हो सका तो अब्जक्ट ने तो यह वाला सुतरा प्याद रगना क्योंकि यह सुत्रा आज वापीस प्रेसिंग में अपने दोस्तों काम आने वाला है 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 इस विमार जैसे कि आपको नॉर्मली जैसे कि यह वाकिले ऐसे वाक्य अपन देख सुके जैसे सीता इस कुकिंग फोर तो इसमें तो कोई बड़ी बात ने सरी तरह आता है की जमार प्लस बींग प्लस तर्ड पॉंग अब बदल देंगे तो आज वाले में कोई बड़ी बात ने होने वाली आज सिर्फ इतना वाक्य आ बड़े आज बॉल्ट आज का जो में रएगा उसमें इस तरह के बाक्य आएंगे यानि कि यह को क्या रहेंगे बाक्य रहेंगे तो अगर इसकी एक्टिव आपको एक्टिवट्य पैसी बाता आप घ्यूर इसकी जिक्ट ही नहीं कि से और इसका इस पुरुशन आपने कैसे तो टेस्में में दोस्तों आपको बताया तो कि अल्पिंग उर्व आग यह लेती क्या बन जाता है प्रशन तो पहले आपको सिंपल की ता आती है सर्थ आराम से बढ़ सकता है फूड एच भींग कोकड़ वाइश इसमें दोस्तों कोई दिकत है निया तो फिर इसमें भी कोई इसमें क्या किया था सर्थ एक्टिव टॉट पैसिम एच भी तो इसमें भी एच भी आगे लेलो तो जाएगा आपका उत्तर इस फूर्ड बींग कोकड़ वाए सीता और प्रश्टमास यानि एच भी वाला दूस्तों इतना सिंपल है कि एक्टिव इसका जो वाक्य रहता है उसके अगर हवी को आगे लेते तो प्रश्टम बनता है तो थोड़ी देर के लिए मालो पीछे रख लो तो वाक्य नॉर्मल हो जाएगा नॉर्मल वाक्य कि आपको पैसिवाती प्रस्ण वाचक की बनाओ तो उसकी नॉर्मल की बना कर पिर उसकी हवी को लेलो आगे यह हो होगे आपका उत्तर डबली एस में आप देखेंगे तो डुली एस वाले वाड में क्या सरी फार्मूला फिक्स रहता है जरसे एक वाक्य लेते हैं अब हम और से समझते हैं वेन डीड यू गैट दीस लेटर आपको यह पत्र कम बिला था मालो इस तरह कावां के ठीक है डुब्ली एस वाड है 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 एच वी है सब्जाक्ट है मैं वर ब्यावर ऑब्जेक्ट है अपने को सर्फ क्या चाहिए सबसे बहले तो टैंस पहचानना है लीड वाला है तो आपको इसमें बद हुआ ठीक है उसके बाद डुलीत है कि जिगह दुब लगए पर Mr तो वेन्द वाज दिस लेटर वेन्द लेटर उस्ट यू तो पीचे चला जाएगा भाई यू के रूप में गयाट की थर्ड बहुम बताऊ सर गयाट की सेगंड बारम होती है गोट और थर बहुरम भी दोस्तों वैसे गोट होती है और कई जगे गोटन भी दे रखी होती है तो गबराने की ज़रुति इसका प्रिएक बहुत कम गुर्त है गोट सही इतना काम चल जाता है और यह भी सही है तो वैंद वाइद इस लैटर गोट बाए यू जानी सेम आपका जो फार्मूला डूली एस वड़ वाला है वह स्पेस पहँचन पहचानते आपको उसको किसमें बदलना वह ध्यान रखना है फिर इसमें सब्जक्ट और ऑब्ज़क्ट को किस जगह सेट करना है ठीक उसी तरह इसका भी फार्मूला हो जाएगा यहां पर इसका सब्जक्ट है और उसके बाद में बाएगी तो यह आ जाएगा इ यह थे दोस्तों इंट्रोगेटिव बागी प्रेप्टिस करने के लिए तो आप सेकड़ वाक्य लेलो और आप आराम से बना सकते हो बागी इसी टाइप से बनेंगे अंतिम अपना टाइप है इंपेरेटीविट सेंतेंस पहले दोस्तों इन समझा देता हूं आपको कि ईसनुकि कि सुरू किसे से होते हैं इंपेरेटिव बागे कोई आपको पूशे कि स्टार्ट किस किस से होते तो आप उनको उतर देना है इता वरब की फर्स फार्म से शुरू होते हैं दूसरा सर ये डू डज से भी शुरू होते हैं तीसरा सर ये डू डज प्लस नॉट से भी शुरू होते हैं और और सर शुरू होते हैं क्या प्लीज काइनली से भी शुरू होते हैं उन्हें की सब्दें प्ली सब्सक्राइब कर दोस्तों है ओपन दोर ओपन दोर इस तरह के वाक्य भी आते हैं ठीक है और बोड़ में पुछते हो कॉम्पिटिशन में भी कई आता है ओपन दोर का और आपको आना चीए तो इसका फार्मूला बताओ सर इसका फार्मूला दोस्तों रहेगा लेट प्लस आपजयक्ट प्लस B प्लस फर्रों यानि काइक कि फर्लम सर वर्व की फर्व फोरॉं यह है और दोस्तों इसी फार्मूले म्टिशन का मान रखतो लेट की जगे लेट ही object क्या है sir the door तो late the door complete और B की जगे B और open का क्या कर देंगी open बहुत इसरा ले late plus object plus B plus third form open the door इसे तरह आप shut the window माल लागिया shut the window इस तरह किरगी बन करो तो late the window be shut की दिनों परों shut ही होती है shut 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 तो late the window be shut तो sir especially do your work let your work be done don't eat the dog कुत्य को मत मारो तो भी ये भी होगा तो not आएगा तो आप मालम एक subject या object के बाद दिन नट लगाते तो ये तीने प्रकार से अगर बाक्या आते तो आपको ये फर्मुला इस करना late प्लस object प्लस बी प्लस third form लेकिन sir अगर मालो ये ही वाक्या please kindly से आते तो फिर इसका थोड़ा सा type change हो जाता है वो कैसे दोस्तो आसे इसी वाक्या को लेते है sir please open the door हर बार आदेशी नहीं दिया जाता है कभी निवेदन भी किया जाता है ऐसे वाक्यों की फैसी कैसे बनाने ऐसे वाक्यों की फैसी बनाते से महें ये जो please और kindly ये किये इसके जिगा अपनी और से एक सब्द जोड़ा जाता है you are requested to you are requested to ये पूरा अपनी और से जोड़ना है यादि please kindly जब इनपे टीम में आते है तो you are requested to पूरा अपनी और से अपन जोड़ते है है और two आ गया पार्टिसिपल होता है two तो two के बाद जो से सब्सक्राइब बसता है please kindly काड़ने के बाद you can you आप add कर दो यादि you are requested to open the door ये दोस्तों वो इससे भी जादा सरले यादि अपने को इत्ता ही याद रखना है you are requested to please shut the window please shut the window please shut the window क्योंकि अर बार आदेशी मैंने काड़न नहीं दिया जाता है तो please आगया kindly आगया kindly shut the window आए गया हम भलो कोई दिकत नहीं इसको पहले सब से पहले काड़न दो और इसकी जिगए इस सब जोड़न पूरा क्या जोड़ेंगे sir you are requested to two आगया sir आग टू के बाद तो आपको आगया मैंसा फर्स्ट फॉरेंग आती हो और यहां लेडी फर्स्ट फॉरेंगी है तो पूरे बाकि यह काई जुड़ेगा shut the window क्लिर दोस्तों तो यह था पैसिव का पूरा section जा imperative पे जाके please kindly पे खत्म होता है तो दोस्तों प्रस्टों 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 के प्रस्टों पूछता है और एक्जाम कमटेसिन न हो या बोलेक बोडो बहुत ही सिंपल से सिंपल देना के कोशिश करता है कि अपना दिक्त मुत्तर सई हो लेकि सर्थ यह रहेगी कि आपको पूरी टेबल या दिन चीए और हरेक टाइप या दोनी चीए बागी टेबल तो बदलेगी नहीं यतावत रहेगी ठेट सुरू से लेके इंपरेट तक कोई टेबल बदलती नहीं किस टेंस को किसमा बदलना यह दोस्तों थोड़ा जान रखना जासे सब्लिमेंटी एक्जाम मुईती दोजार अठारा में उसना दो वाक्य दिये थे दोड़ियंगी इसका मुझल इसको किसमा बदलना है एज्म आर पलस मीम पलस थर पौरम तुरूं त्याद आजाना चीह किसको इसमा बदलना है ठीक है उसके बाद डूंडो ओप्जक्ट, ओप्जक्ट है सम टैनिस, एट परजप नहीं है, टैनिस को लो आगे, टैनिस एक ही ऐ जाएगा, वींग अपनी और से जुड़ेगा, वींग फले की थर पॉरंग, पले, इसके द्वारा खेला जारा है, by my uncle by my uncle uncle खेला जा रहा है at present यानि कि दोस्तों कोई दिक्कत नहीं अगर आप टैन्स को तुरूँ तो आपका उत्तर भी आपके सामने tennis is being played by my uncle at present ठीक उसे करम में दोस्तों देखते हैं अपन I have completed my homework I have completed है तो तुरूँ दिमाग में अच्छी है सर कि have आता है अज जब आता है अब थर्ड भाम आती है तो has been और have been plus third bomb में इसको बदरना है क्या है सर माई उम्रक तो माई उम्रक को आगे ले लो माई होब बार्क माई उम्रक एक ही तो है सर तो फिर है इस बीन हो जाएगा completed का तो completed ही रहेगा धर भार मी दे रखी है तो completed किसके द्वारा मेरे द्वारा तो I का क्या करना है by me यानि टेबल दोस्तों आपको याद होनी चीए subject की objective form में याद होनी चीए कोई दिखत नहीं तो इस तरह से ये बोर्ड ने जासे पूचे सब्लिमांटरी सेकंडरी बोर्ड 2018 में ठीक उसे तरह बोर्ड की मैन एक्जाम हुई तो 2018 में तो वाकवं सा तीन मारा हूँ इनको भी दो वाक्य को देख लेते देखो याँ दोनों वाक्य दिये वो थोड़ी इस पेशल है तो अन्य इंपोर्टेंट से एक है अभी जो मैंने पढ़ाया वहां से प्लीज हैंग इस फिक्षर ओन वाल करप्या करके ये जो पिक्षर है ये चित्र है दीवार पे टांग दो तो दोस्तों वाक्य किसे शुरू हो रहा है प्लीज से और अभी मैंने बता है ता़ प्लीज से सुरू होता है तो अपनी और से क्या जोणना है यू आर रिक्षेट टू तो यू आर रिक्षेषेड टू फिर पुरा वाक्य इस प्लीज को तो काटना और हैंग दिस हैंग दिस पिक्षर ओन वाल तो you are requested to hang this picture on वाल यानि दोस्तों ये प्लीज वापको काटना है और you are requested लगाना है यानि बोर ये देखता है कि हर concept clear है या नहीं बोर वो बले competition हो वाद देता तो चीज सरल है लेकिन देता इस तरह से कि concept clear होना चीज अगर आपका किसी भी चीज का फंडा या concept clear है तो फिर कहिसे भी प्रशना आजाओ कोई दिकत नहीं है और या दोस्तों देखो इसने दे से दिया है दे found him guilty of murder ठीक है ना उन्होंने पाया उसको किसका murder का या किसी को हत्या करने का guilty है निदोसी पाया तो दे आया है sir उन्होंने पाया ठीक है और किसको पाया उसको पाया दे तो बाय देम तो लगता नहीं अब यहाँ unimportant subject आप दोस्तों याद करो जब मैंने लिखवाया था हूँ इनको दे को भी बाय देम नहीं लिखते है और बोड यह चाहता है कि बच्चा लिखे तो वह नंबर कटे इसलिए बाय देम नहीं रिखना है तो क्या करेंगे sir तो इससे सुरू करेंगे कौन पाया गया थे वह पाया थे इसकी subjective form करेंगे यह हो जाएगी और टेंस कौन जाए अगर आपका कंसेप्ट कलियर है तो देन नहीं लगाएंगे हम और टेंस देख लेंगे सेकंड पाया में इसलिए वाइजवर प्लस थर्ट पॉर्म में बदल देंगे और गिल्टी आप मर्डर यह रहेगा तो यह दोस्तो था आपना पैसिव का जित्ते भी रूल्स कंसेप्ट कह दो आप सैसन के जिते रूल्स कह दो नियम कह दो सारे के सारे कंप्लिट होते है और वीद एक्जम्पल्स बोड के मैंने आपको बता दिये तो बोड कंडिडेट्स तीनो जो मेरे भागे पैसिव के उसको अच्छी तरह से देखे लोकडाउन का सुधिप्योग करें मैं बार-बार कह रहा हूँ इसको लेक खुलना अभी कबते होगा क्या मालूँ खुल भी जाएगी और उससे बाज भी अगर पढ़लोगे तो कोई दिकत नहीं पढ़ा हुगा कहीं नहीं जाता है मैंनत करने वालों के कभी हार नहीं होती है एक बार आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मिल से जूड़ जाएए और मैं प्रोमिस करता हो कि आपके बोर्ड के सेलिबस को तो मैं कम्प्लेट कराऊँगा क्या था कि दूसरी जो सेस्पी से रहती है उनको भी एक्जाम आने पर डाल दिया जाएगा अभी फिलाल आप हिंदी सामाजी एक संस्क्रत इनको छोड़ दे इंगलिस विग्यान गड़ी से ही बच्चे अधिकतर डरते हैं और ग्रामिन प्रिवेस के बच्चों को तो कोचिंग भी नहीं मिल पाती तो उस सबाब में वो क्या रहते हैं पीचे रह जाते हैं लेकि ना एंडोड मोबैल की आज कलते हो मल्टी मीडिया सोसल मीडिया का यूग चल रहा है तो सब के पास है तो यूट्यूब खोल के गंड़े पर आप वीडियो इसको वाच करें नोर्स मनाएं दोस्तों और कोई